वेल्कम वेक टू निव एडिटिंग वीडियो तो इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे आप अपनी ट्री का बेक्गाउंड को रिमूब कर सकते हैं वो भी एक सिंपल और एक इजी वे में आपको सबसे पहले पीक काट को ओपन कर लेना है प्लस आइकन में क्लिक कीजिए एडिट एफ फोटो फिर आपका जो फोटो जिसका वेक गाउंड रिमूब करना चाते हैं जो भी ट्री का फोटो उसको इनवूट कर लीजिए फिर इसको क्रॉप में जाके क्रॉप कर फिर आप इसको इफेक्स में जाईए देन वेकंट वाइट एन एक्जेक्ष्ट एन आप इसको जितना भी ड्राक और पेड को ड्राक और स्काई को वाइट कर सकते हैं वो कर दीजिए मैं इसमें नाइन नहीं ही सिलेक्ट करूँगा और ओके फिर दुबारा एफेक्ट में चलेंगे फिर जाएंगे व्लाज दैन फिलाज दैन एक्जस्टमेंट दैन उल्ली इसको जोए हम वान दखेंगे कि देन ओके और नीचे जाके एड़ फोटो फे क्लिक करेंगे फिर इस फोटो को आपने क्रॉप करके सेफ किया था उसको इनफोट करेंगे एड़ करेंगे इस फोटो को और इसको फॉफ और उसके साथ मैच कर देंगे और देखिए इमेरे जो हो चुड़ा है फिर इसको ब्लैंडिंग में जाके इसको कर देंगे स्क्रीन देख सकते हैं हमरे जो डू मैंछ Буд वाइड हो चुका है अभी हम इसको खोयो कर लेंगे फिर इस वाले फोटो को जो हम सेफ कर लेंगे गैलरी में हमारा फोटो गैलरी में सेफ हो चुका है फिर अंडू करेंगे अंडू करने के बाद फिर से हम जाएंगे एफेक्स में फिर जाएंगे कलर्स में फिर नेगटिव में क्लिक करेंगे कि यहिए नेज़्टी में क्लिक करके आप इसको करदेंगे फिर इसको बात आपको लेना है आपके बैग्गाउण को ए atención में जाके आप जिसठी बैग्गाउण को रखना चाहते हैं उसको एड़ कर लेंगे burn करने के बात इस फोटा को फुल स्क्रीन कर लेंगे जिसकी सबसे आप चाहती इसको सेट करना फिर आप जाएंगे ब्लेंडिंग में और इसको कर देंगे स्क्रीन इसको ओके कर देंगे इसके बाद जाएंगे दुबारा से एड़ फोटो में फिर आप जिस फोटो को बैकाउंट वाइड करके रखे होंगे उसको सेलेक कर लेंगे और एड़ कर लेंगे इसको भी जो हम फुल स्क्रीन कर लेंगे फुल स्क्रीन कर लेंगे आप लोग जाएंगे दुबारा ब्लैंड में और यहां फिक कर देंगे हम मल्टिपाई देख सकते हैं वाओ कर देख सकते हैं वाओ झाल